नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज हम O.P Shukla की Dictation करेंगे जो कि 100 शब्द प्रति मिनट का Dictation है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की Dictation 5 सेकंड बाद। Be ready for it, start. सभापति जी, इस बिल में सुधार करने के लिए जो संशोधन रखे गए हैं मैं उनका समर्थन करता हूं, लेकिन इसके साथ मैं यह भी निवेदन करना चाहता हूं कि यह बिल बहुत देर से आया है। इसको तो 5 वर्ष पहले ही आ जाना चाहिए था, लेकिन जैसा और कामों में होता है वैसा ही रवैया सरकार ने इस काम में भी दिखाया। इस कारण करोड़ों रुपए की विदेशी मुद्रा हम लोगों के हाथ से बाहर चली गई, जिसको हम अब वापस नहीं ला सकते हैं। विराम। कुछ उद्योगपतियों को आप लुटेरा कह सकते हैं। वे किसी ना किसी तरह से देश का धन लूटकर विदेशों में अपने खाते खोलकर उनमें जमा करवा देते हैं और आयकर से भी बचे रहते हैं। विराम। उनमें केवल वही लोग नहीं होते, उनका साथ देने वाले हमारे यहाँ के बड़े-बड़े अफसर होते हैं जिनका उनमें हाथ रहता है। विराम। मैं दो तीन उदाहरण आपके सामने रखना चाहूँगा जो सरकार के करोड़ों रुपए के आयकर को हजम कर रहे हैं। विराम। पैरा। श्रीमान, काले धन का बहुत जिक्र किया जाता है। काले धन को हम लोग अंधों की तरह ढूंढते हैं कि वह कहाँ कहाँ पर है। कोई 500 करोड़ रुपया कहता है, कोई 1000 करोड़ कहता है और कोई 2000 करोड़ बताता है। यह धन तो ऐसा होता है जिसे कोई देख ही नहीं सकता। यह धन हाथी के समान है जिसे समूचा एक साथ देखना कठिन है। देश में जो काला धन है उसको वसूल करने के लिए सरकार जितनी भी कोशिश कर रही है, काला धन उतना ही बढ़ता जा रहा है। विराम।
अभी तक सरकार को यही ज्ञात नहीं हो सका है कि देश में कितना काला धन है, लेकिन प्रश्न यह है कि जो विदेशी मुद्रा के जरिए दूसरी जगह बैंकों में पैसा जमा हो जाता है, वह कैसे बाहर आ सकेगा, यह समझ में नहीं आता। विराम। देश का काला धन तो देश में ही है, कभी न कभी उसको आप पकड़ लेंगे, मगर जो धन देश से बाहर विदेशी मुद्रा में चला जाता है उसे आप कैसे रोक सकते हैं, यह सरकार को विचार करना चाहिए। पैरा। श्रीमान, मैंने आपको उदाहरण दिया कि देश के अंदर जो काला धन है उसके लिए लोग बार बार शोर मचाते हैं, चिल्लाते हैं, लेकिन जो विदेशी मुद्रा का नुकसान हो रहा है उसके बारे में सरकार को कोई भी जानकारी नहीं है और सरकार ने शायद जानने की कोशिश भी नहीं की है। विराम। पैरा। महोदय, मैंने इस बारे में प्रश्न किया था, किंतु उसका उत्तर आज तक नहीं आया। विराम। मेरी समझ में नहीं आया कि सरकार इस बारे में आंकड़े क्यों नहीं इकट्ठा करती, कार्यवाही क्यों नहीं करती। पैरा। श्रीमान, इस बिल में कदम उठाने के नाम पर सरकार ने कई मदों में सज़ा बढ़ाई है, लेकिन जो कानून है उनको अमल में लाने के लिए सरकार के पास मशीनरी नहीं है। पहले जो कानून हैं वे सभी बेकार सिद्ध हुए हैं। पूर्ण विराम। आशा करते हैं आप सभी को डिक्टेशन पसंद आई होगी, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।